नमस्कार श्रोताओं, में डॉक्टर शिप्रा सुल्लेरे एक रोमांचित कर देने वाले विषय पर चर्चा के लिए उपस्थित हूँ। क्या आत्मा का सचमुच अस्तित्व होता है? यह प्रश्न मानव अस्तित्व का सबसे पुराना और विवादास्पद विषय है। सामान्यतः अपने आप को बौद्धिक साबित करने वाले लोग अक्सर आत्मा के अस्तित्व को अस्वीकार करते हैं। वे तार्किकता के नाम पर भौतिकता पर जोर देते हैं, जबकि दूसरी ओर परंपरागत विचारों में आत्मा को एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त होता है। ऐसा मानना है कि आत्मा की धारणाएँ मानव अनुभव का एक अनिवार्य हिस्सा हैं। वास्तविकता की इस बहस में कुछ वैज्ञानिक आत्मा को एक अव्याख्येय तत्व मानते हैं, जिनका अस्तित्व किसी अनुभव या विश्वास पर निर्भर होता है। यह दृष्टिकोण कठिनाई उत्पन्न करता है, क्योंकि आत्मा के अस्तित्व का मुद्दा जीवन के अर्थ और हमारे अस्तित्व से जुड़ा हुआ है। ऐसे में वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाने वाले बहुत कम हैं जो इस मुद्दे पर ठोस तर्क पेश कर पाते हैं। भारतीय दर्शन में आत्मा की अवधारणा सदियों से विद्यमान रही है। यहाँ आत्मा को एक शाश्वत तत्व माना जाता है, जबकि पश्चिमी विचारधाराओं में भी आत्मा के अस्तित्व को स्वीकृति मिलती है। फिर भी अधिकांश वैज्ञानिक सोच रखने वाले आत्मा के अस्तित्व को सवालों के घेरे में रखते हैं। उनका मानना है कि इस विषय पर चर्चा करना कठिन है और तर्कवादी इस पर आत्मा मानने वालों का मजाक उड़ाते हैं। हालाँकि कुछ विचार यह भी रखते हैं कि आत्मा भौतिक रूप से न देखी जा सके, लेकिन यह एक ऐसी ऊर्जा है, आत्मा जब शरीर में नहीं होती तो ब्रह्मांड में मौजूद रहती है। आत्मा की मौजूदगी में हमारे शरीर में क्या होता है? आत्मा की उपस्थिति के परिणाम स्वरूप विभिन्न भावनाएँ जैसे कार्य करने की प्रेरणा, दुख, आंतरिक पीड़ा और प्रेम अभिव्यक्त यानी भावात्मकता जीवंत होती हैं। आत्मा न केवल हमारी आंतरिक विचार प्रक्रिया का स्रोत है, बल्कि यह हमारे समस्त मानवीय अनुभवों को भी संक्रमित करती है। इसलिए आत्मा का अस्तित्व एक अनमोल पहलू है, जिसका सही मूल्यांकन जीवन और मानवता को समझने में अत्यंत महत्वपूर्ण है। आपने कभी भी जड़ पदार्थ में ऐसी भावात्मक उत्तेजना महसूस नहीं की होगी। आत्मा शरीर द्वारा किए गए कार्यों का डेटाबेस भी तैयार करती है। जीवन में किए गए कार्यों की स्मृतियां संचित करती है। आत्मा उपयोग में लाए गए भौतिक पदार्थों से भौतिक रूप से अर्जित की जाने वाली ऊर्जा को प्राप्त करने, उसके आवश्यकता अनुसार शरीर में वितरण करने के अनुदेश अर्थात इंस्ट्रक्शंस शरीर की संरचना में उत्तरदायी अंगों को देती है। आत्मा मस्तिष्क को संचालित करती है। आत्मा के बारे में एक आस्तिक लेखक के रूप में मेरा स्पष्ट मत है कि आत्मा एक ऐसा अभौतिक सुप्त ऊर्जा मंजूषा है जिसमें भौतिक पदार्थों से ऊर्जा जनरेट करने की क्षमता भी होती है। हम जानते हैं कि शरीर के संचालन के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। इस ऊर्जा के आवश्यकता अनुसार वितरण के लिए जिम्मेदार तत्व आत्मा ही तो है। वर्ष 2024 में एक ऐसे योगी नर्मदा परिक्रमा पर हैं जिन्होंने कई वर्षों से भोजन नहीं किया। कुछ मिलीलीटर पानी पीकर तथा धूप एवं हवा से शरीर के लिए ऊर्जा प्राप्त कर यात्रा कर रहे हैं। जबलपुर मेडिकल कॉलेज में जिनकी मेडिकल जांच की कराई गई, मेडिकल जांच में उनके सारे वाइटल मैट्रिक्स सामान्य या सामान्य से बेहतर पाए गए। उनके शरीर को यह ऊर्जा कैसे प्राप्त हो रही होगी? शरीर के लिए प्रोटीन, कैलोरी, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, टेम्परेचर, धूप, छां सबकी ज़रूरत होती है। इसे प्राप्त कर शरीर में आवश्यकता अनुसार संप्रेषित कौन करता है? कौन सा तत्व है जो अभौतिक घटकों जैसे विचारों, भावों, गुणों आदि को रेगुलेट करता है? बेशक वह तत्व आत्मा ही है। आत्मा के अस्तित्व की पुष्टि पुनर्जन्म की अवधारणा से भी होती है। भारतीय ग्रंथों जैसे श्रीमद् भगवत गीता में आत्मा के होने के साथ साथ उसकी अमर होने का प्रमाण दिया है। भगवान श्री कृष्ण के कथन के अनुसार आत्मा न जलाई जाती है, न काटी जा सकती है, न उसे कभी भी समाप्त किया जा सकता है। बौद्ध साहित्य में ललित विस्तार, त्रिपिटक, अश्वघोष द्वारा रचित बुद्ध चरित्र एवं अन्य बहुत सी प्रमाणित पुस्तकों में लिखा है कि माया देवी ने स्वप्न में एक श्वेत हाथी को उनके गर्भ में घुसते हुए देखा था। महामाया जिस दृश्य को स्वप्न में देख रही थी, बुद्ध का अवतरण तुषित लोक से हाथी के रूप में हुआ था। धार्मिक एवं सांस्कृतिक संदर्भ में महात्मा बुद्ध के जन्म की यह कथा यदि सत्य है तो आत्मा की अस्तित्व को स्वीकार करना चाहिए। बुद्ध के जन्म से संबंधित कहानियों को काल्पनिक मानने का साहस कैसे किया जा सकता है? यदि हम इन घटनाओं को अस्वीकार करते हैं तो स्वयं हमारी ही सोच के मान भी ध्वस्त हो जाते हैं। विज्ञान के इस युग में मनोचिकित्सक इयान स्टीवनसन के अनुसंधान में 2000 से अधिक पुनर्जन्म प्रकरणों का अध्ययन किया, जिन्हें सही भी पाया। जबकि भारत में National Institute of Mental Health and Neuroscience के डॉक्टर सतवंत पसारिया की पुनर्जन्म पर 500 घटनाओं रिसर्च से 77 प्रतिशत रिजल्ट सकारात्मक पाए गए। यद्यपि यह एक जटिल विषय है, फिर भी इससे बचने के लिए नकार देना कहाँ तक उचित है? फिर आत्मा पर नियंत्रण और उसकी सुचिता को हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं? यह सवाल जटिल है, फिर भी हमारे योगियों तथा महान दार्शनिकों भगवान महावीर, भगवान बुद्ध, पतंजलि, योगी महाअवतार आदि ने बड़ी सरलता से हल किया है। पूरे विश्व को उन्होंने योग और ध्यान के जरिए आत्मा के गहन रहस्य को बेहतर समझने का प्रमाण सहित प्रबोधन किया है। आपसे आग्रह है इस चैनल पर पॉडकास्ट सुनने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।